नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म रविवार 13 november 2022 को हुआ है तो आपके बच्चे का पाया, नक्षत्र, राशि और जन्म अक्षर क्या रहेगा, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, यदि आपके बच्चे का जन्म 13 november को सुबह 12 ए एम से तीन बजकर पैंतीस मिनट ए एम के बीच में हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा रजत आर्द्रा नक्षत्र का तीसरा चरण, मिथुन राशि और डी अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म तीन बजकर छत्तीस मिनट ए एम से दस बजकर अठारह मिनट ए एम के बीच में हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा रजत आर्द्रा नक्षत्र का चौथा चरण, मिथुन राशि और छः अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म दस बजकर उन्नीस मिनट ए एम से पाँच बजकर दो मिनट पी एम के बीच में हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा रजत पुनर्वसु नक्षत्र का प्रथम चरण, मिथुन राशि और के अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म पाँच बजकर तीन मिनट पी एम से ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पी एम के बीच में हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा रजत पुनर्वसु नक्षत्र का दूसरा चरण, मिथुन राशि और को अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। और यदि आपके बच्चे का जन्म ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पी एम से छः बजकर तीस मिनट ए एम चौदह november 2022 को हुआ है तो आपके बच्चे का पाया रहेगा रजत पुनर्वसु नक्षत्र का तीसरा चरण, मिथुन राशि और हा अक्षर से बच्चे का जन्म अक्षर निकलेगा। धन्यवाद।